25 सितंबर साल 2014 को मेकिन इंडिया कारिक्रम की शुरुवात हुई निर्माण को बढ़ावा देने और सम्वर्धन के लिए प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी ने इस कारिक्रम की शुरुवात की मेकिन इंडिया का उद्धेश है भारत को महत्वपूर्ण निवेश, निर्मान, संग्रचना और अभिनव प्रियोगों के वैश्व केंद्र की रूप में बदलना यह योजना मुख्यता निर्मान क्षेत्र पर केंद्रित है लेकिन इसका मुख्यों देश, देश में उद्ध्यमशीलता को बढ़ावा देना है इसका द्रिष्टिकोन निवेश के लिए अनुकूल माहौल बनाना, आधुनिक और कुशल बुन्यादीर संग्रचना विदेशी निवेश के लिए नए ख्षेत्र को खोलना और सरकार और उद्योग के बीच एक साजेदारी का निर्मान करना है 25 सितंबर साल 1916 को दीन दयाल उपाध्याय का जन्म मतुरा जिले के नगला चंद्रभान ग्राम में हुआ भारत की सनातन विचारधारा को युगानुकूल रूप में प्रस्तुत करते हुए देश को एकात्म मानवाद नामक विचारधारा देने वालों में उनका नाम अग्रणी है वे राष्टी स्वयम सिवक संग के चिंतक और संगठन करता थे वे भारती जनसंग के अध्यक्ष भी रहे राजनीती के अतिरिक्त साहती में भी उनकी गहरी अभिरूची थी उन्होंने हिंदी और अंग्रेजी भाषाओं में कई लेख लिखे जो विभिन पत्रपत्रिकाओं में प्रकाशित हुए